हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins my world. अभी जो कल जो सूर्य ग्रहण लगने वाला है 21 जून 2020 को, उसकी टाइमिंग क्या है आप लोग को अब तक पता चल ही चुकी होगी, और नहीं जानते तो उसके पहले भी दो तीन वीडियोस हैं तो उसमें आप देख लीजिएगा। ऐसे 9 बजे से लमसम मान के चलिए 3 बजे तक है, तो इतना कंप्लीट ड्यूरेशन है। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपके जो फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस जो आप पूछते हैं मुझसे, उसके जवाब मैं आज इस वीडियो में देना चाहती हूँ। जैसे मैंने एक उपाय बताया था कि अपने हाइट के अकॉर्डिंग आपको एक धागे को नाप कर दीवार से चिपका देना है और वो स्टैंडिंग पोजीशन में होना चाहिए। तो आपके जो फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस ये आते हैं कि धागा किस कलर के होना चाहिए और उसको कैसे बांधेंगे, तो देखिए धागे का कोई भी कलर आप ले सकते हैं, ये आपके चॉइस के ऊपर है। इस पर कोई ऐसे नियम कानून नहीं है कि आपको इस कलर का धागा लेना है। जो भी आप धागा पसंद करो वो आप ले लो, और इसमें किसी तरह का गांठ आपको नहीं बांधना। एक बस एक समझ लीजिए कि आपको अपने सर से लेके पाँव तक बस उसको नापना है आपकी हाइट, और उसको सेलो टेप, जैसे कभी आपने बैलून वगैरह चिपकाया होगा बर्थडेज वगैरह में, तो आप बस चिपका के ऊपर सिरे में और नीचे सिरे में बस आप चिपका दीजिए और आपका काम ख़त्म। एक उपाय ऐसा माना जाता है। दूसरा क्वेश्चन कि क्या हम लोग बैठ सकते हैं या लेट सकते हैं, क्योंकि इतने देर तक हम लोग खड़े रहने में दिक्कत होती है। तो देखिए ऑब्वियस सी बात है कि प्रेगनेंसी में इतने लंबे समय तक खड़े रहना कोई भी एडवाइस आपको नहीं करेगा। अगर कुछ जो बड़े लोग हैं अगर आपको ये कहते भी हैं तो आपको इसके पीछे की लॉजिक ढूंढनी चाहिए, उनको ये समझाना चाहिए कि नहीं, इतने देर तक खड़े रहना एक प्रेग्नेंट महिला के लिए बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो आपको बस मैंने जो ये उपाय बताया था, आप अगर वो उसको कर लेते हैं तो आप आराम से बैठिए, उठिए, या फिर आप आराम से करवट लेके भी लेट सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तीसरा क्वेश्चन जो बहुत सारे लोग आप लोग पूछते हैं कि घर से बाहर नहीं जाना होता है, तो देखिए घर से बाहर जाने की मैं बात करूं तो अगर किसी तरह की इमरजेंसी सिचुएशन आ जाती है, मे बी आपके साथ हो या फिर कभी भी ऐसे देखिए दूसरों के साथ हो तो कभी आप अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके शरीर के साथ अगर किसी तरह की इमरजेंसी है तो आप निकलना ही पड़ेगा, आपकी मजबूरी है तो आप बेशक निकलिए, भगवान का नाम ले लीजिए, कुछ नहीं होगा। इतना तो ट्रस्ट, इतना तो फेथ अपने भगवान पे रखिए। और बहुत लोगों को जब भी मैंने बोला है कि भगवान का नाम ले लीजिए तो उनको लगता है कि मैं पूजा पाठ करने के लिए कह रही हूँ और पूजा इस वक्त नहीं करना चाहिए। लोग मुझे कमेंट करते हैं कि पूजा नहीं करनी चाहिए। तो देखिए जब भी आप ईश्वर का नाम लेते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप उन्हें चंदन या अगरबत्ती ही दिखाइए, आप अपने मन से ही पूजा कर सकते हैं, क्योंकि भगवान तो हर जगह बसे होते हैं। तो आप उनसे किस तरह से कनेक्ट हो रहे हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और भगवान देखिए जब कुछ रास्ता समझ नहीं आता है ना, तो सिर्फ ईश्वर ही होता है जिससे हम लोग अपने मन की बातें करते हैं। तो जब कुछ नहीं समझ में आता है तो एटलीस्ट आप अपने भगवान से अपने मन में ही मनन करिए, चिंतन करिए, उनका आप जो भी आप जैसे भी उनसे बात करना चाहते हैं, जिस तरह से बात करते हैं वैसे ही करिए। पूजा पाठ करने के लिए मैं नहीं बोलती हूँ, और पूजा पाठ के बारे में मैं ज़्यादा जानती भी नहीं हूँ कि इस वक्त करना चाहिए या नहीं करना चाहिए।
और जो चौथा सवाल है जो आप लोग मुझसे पूछते हैं कि जैसे मैंने बताया था कि बाहर नहीं जा सकते तो इमरजेंसी है, तो गांव की जो लेडीज़ हैं जिनके घर से थोड़ा सा दूर रहता है बाथरूम वगैरह, तो कैसे जाएंगी? तो देखिए, अगर आपको मजबूरी है जाना है तो अब मजबूरी के केस में आप क्या कर सकते हैं। जैसे जो शहर की लेडीज़ हैं उनके लिए तो ठीक है कि घर के अंदर ही बाथरूम होता है, वो आराम से यूज़ कर सकती हैं, लेकिन गाँव में क्या करेंगे? तो देखिए, अब ऐसे माना जाता है कि उसकी उपछाया आप पे नहीं पड़नी चाहिए और आपको अपने शरीर को अच्छी तरह से कवर कर लेना चाहिए। जैसे आप में भी चादर ओढ़ लीजिए या कुछ भी ओढ़ लीजिए और भरसक आप अवॉइड ही करिए। देखिए क्या है कि अभी ऐसे, लेकिन ये लंबा समय तक का है ग्रहण, तो आप कितना अवॉइड करिएगा। एक प्रेगनेंसी में एक लेडी को काफ़ी दिक्कतों का सामना हो करना पड़ता है, क्योंकि देखिए फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होती है, ब्लैडर जल्दी से फुल हो जाता है, तो आप अवॉइड करिए, कोशिश करिए, लेकिन अगर नहीं होता है तो अच्छे से चादर से कवर कर लीजिए खुद को, कवर करके आराम से आप जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ नहीं है। और बहुत सारे लोग बोलते हैं कि खाना खा सकते हैं कि नहीं, फ्रूट्स खा सकते हैं कि नहीं। तो देखिए, कोई भी खाने पीने की वस्तु है, देखिए अगर पहले बड़े लोगों की मैं अगर बात करूँ तो उनके हिसाब से नहीं खाना पीना है, लेकिन आप प्रेगनेंसी में इमेजिन कर लीजिए कि जो 9 बजे से जो टाइमिंग चल रहा है, सूतक काल तो आप पकड़ ही लीजिए कि सूतक भी इसमें अप्लाई होगा, लेकिन 9 बजे से लेके 3 बजे तक ये जो लंबा समय है तो आप उसको क्या करिएगा, आप कैसे नहीं खाइएगा पीजिएगा, आपके हेल्थ इश्यूज़ पे भी तो सारी बातें बन पड़ती हैं ना। तो आपको करना क्या है कि आपके जो भी खाने पीने की वस्तु है, जो आपको पता है कि इस टाइम पे मुझे फ्रूट्स खाना है, इस टाइम पे मुझे चावल दाल खाना है, घर की कोई भी खाना खाना है, जो भी आपका है फूड एडिबल जो अभी आपने बनाया है जो भी, उसके ऊपर आप पहले से तुलसी पत्ता रख लीजिए। पानी जो भी आप पीते हैं आरओ या घड़े का, उसके ऊपर तुलसी पत्ता रख लीजिए, जग के ऊपर तुलसी पत्ता रख लीजिए। ऐसा माना जाता है कि तुलसी पत्ता जो होता है आपके ग्रहण के प्रभाव को कम करता है। तो आप छोटी मोटी चीज़ें कर सकते हैं, अपने बड़ों के मन की भी बात रख सकते हैं, उनके भी मन में एक तसल्ली हो जाएगी कि उनकी बहू ने या फिर उनकी बेटी ने उनका ये बात माना, उनकी अनुसार से चला, तो उनकी बातें रख लीजिए और अपने भी खुद के भी दिमाग को थोड़ा सा अप्लाई करते हुए सारी चीज़ें करिए। और रही बात, बहुत सारे लोग कहते हैं कि काटना सिलना ये सब क्यों नहीं चाहिए। अब देखिए, काटने सिलने की नो मैंने रीज़न बताया था कि ऐसा क्यों होता है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा इमीडिएटली, इसके बाद तो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि देखिए मैं निगेटिविटी नहीं फैलाना चाहती हूँ। सब कुछ बहुत अच्छे से अच्छे से प्रेगनेंसी हो जाएगी, आप बिल्कुल भी चिंता मत करिए। लेकिन हाँ, बड़े लोग कह रहे हैं तो कुछ सोच समझ के ही कह रहे हैं, तो इस समय किसी तरह के बुनने के काम, सिलने के काम, चाकू से कट करना सब्जी फल, इस तरह की चीज़ें आप अवॉइड करिए। कैंची से कुछ मत काटिए। और इस समय अवॉइड करना हो तो पेन और पेंसिल तक का भी इस्तेमाल नहीं करिए। अगर मान लीजिए कि कुछ देर तक अगर आप कितने भी अच्छे राइटर हो या लिखने के शौकीन हो, फिर भी अपने पेन को इस कुछ देर तक अपने उसको रोक दीजिए, क्योंकि देखिए अगर बड़े के बात को मान भी लिया जाएगा तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो अपने बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करते हुए आप इन तरह की चीज़ें कर सकते हैं।
और होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। और एक वीडियो में मैंने ये भी बताया था, जब चंद्र ग्रहण आया था मैंने आपको ये भी बताया था कि आपको अप नारियल अपने पास रख लेना होता है। तो देखिए, मैं अगर अपनी बात करूँ तो मैंने सिर्फ वो धागे वाली चीज़ की थी। नारियल आपके पसंद का आपको लगता है, अगर आप पहले से यूज़ कर रहे हैं, आपकी शायद सेकंड प्रेगनेंसी है या आपने पहले यूज़ किया है या कभी भी, तो आप कर सकते हैं। ऐसे कच्चा नारियल को रखा जाता है अपने पास। देखिए, नारियल तो ऐसे भी शुभ माना जाता है और कहते हैं लोग कि इससे ग्रहण का प्रभाव भी दूर होता है। तो अगर आप रखना चाहते हैं तो रख लीजिए अपने साथ, अगर नहीं रखना चाहते हैं तो आपकी मर्ज़ी, आप बस वो धागे वाली चीज़ करिए। मैंने खुद अपनी प्रेगनेंसी में किया हुआ है और मेरे दोनों बच्चे काफ़ी अच्छे से हैं, स्वस्थ हैं भगवान की कृपा से। तो इसलिए आप अपनी प्रेगनेंसी की सुखद कामना करते हुए आप इस तरह की चीज़ें फॉलो करिए, लेकिन शर्त यही है कि आप इसके पीछे की लॉजिक को ढूंढिए, आप अपनी कंफर्टेबिलिटी को ध्यान में ज़रूर रखिए, क्योंकि आपका बच्चा और आप दोनों ही बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। तो होप मेरे वीडियो बनाने का मकसद आपको समझ में आ गया है। किसी भी तरह की अन्य कोई भी डाउट है वो आप मुझे कमेंट में ज़रूर लिखें, मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोग कमेंट करते हैं, क्वेश्चंस पूछते हैं, क्योंकि देखिए क्वेश्चंस जितना ज़्यादा आप पूछिएगा उतने ज़्यादा आपके डाउट्स क्लियर होंगे और मुझे भी पता चलेगा कि आपको कौन सी बातें समझ में नहीं आ रही हैं या किस एरिया में मुझे आपके आपके किस एरिया को मुझे समझना पड़ेगा, या फिर जो भी आपकी क्वेरीज हैं वो मैं समझ पाऊँगी अच्छी तरीके से। तो अगर वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, चैनल अच्छा लग रहा है तो एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ ढेर सारा शेयर ज़रूर करिए। Thank you so much for watching Twins My.